He learn to imitate Gerard's voice. तो उसने जेरार्ड की आवाज़ निकालने की, नकल करने की भी सीख लिया है। तो पूरा इरादा इसका सीरियस है कि ये किसी तरह इसकी जगह लेगा। जो भी बुरा हुआ इसके साथ, वो सारी फीलिंग्स, सैड फीलिंग्स, बुरा इवेंट सब वैनिश, वैनिश मतलब गायब हो गया है। फायरमैन ऑब्वियसली उनका काम ही होता है आग से लोगों को बचाना, तो जो उनका फायरमैन था, एक बंदा गया और उसकी मदर को ले आया। दुख, तकलीफ, परेशानी कितनी ही क्यों ना आए, बुरा वक्त की एक अच्छी बात होती है कि वो खत्म जरूर होता है। Hello and a very very warm welcome to all my dear lovely students. जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, सिलेबस खत्म होने की कगार पर आ चुका है। लिटरेचर का लास्ट दो लेसन्स आज हम करने वाले हैं। So it's going to be super duper fun, many interesting things are going to come out. तो शुरुआत कर ली जाए आज की क्लास की। क्या कुछ है खास? सबसे पहले हम बिहाइव के lesson if I were you की बात करेंगे। काफी इंटरेस्टिंग सा सिंपल सा ये लेसन है, if i were you, मतलब मैं तुम्हारी जगह होता तो। if i were you बहुत अच्छा थॉट है बेटा। जब भी आप किसी पे गुस्सा कर रहे हो, किसी तरह की आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, तो एक बार सोचो अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है जब आप दूसरे को समझते हो। बट यस, यहाँ पर कुछ और ही कहानी रची जा रही है, कुछ और ही होने वाला है। सो बड़ी इंटरेस्टिंग सी है ये कहानी, if i were you. Okay, और फिर हम बात करेंगे अगला जो हमारा लेसन होगा जो कि है a house is not a home. घर, सबको अपना घर प्यारा है, पर मकान घर नहीं होता। मकान को घर बनाया जाता है और मकान वो घर वाली फीलिंग नहीं आती जहाँ पर आप अपने रिश्तों को संजोते हो, प्यार से एक एक चीज़ रखते हो, बनाते हो, एक अटैचमेंट हो जाता है घर से। ओके, सिर्फ चार दीवारी घर नहीं होता, बट अगर हम चाहें हमारे अपने हमारे साथ हो तो हम घर बना सकते हैं। तो बड़े ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है a house is not a home, जहाँ पर एक बच्चा अपने घर को बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है। ऐसा क्यों, ये हम जानेंगे। तो शुरुआत होगी सबसे पहले, जैसे कि मैंने कहा, if i were you से। और ये if i were you जो लेसन है, इसमें मैं आपको बताना चाहूँगी कि बहुत ही सिंपल भाषा में आपको कुछ चीज़ें करा रखी है, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में मैं आपको सारी इंपॉर्टेंट बता दे दूंगी बातें। ओके, एक मेन कैरेक्टर है, ठीक है, उसको ना बचना है। जी हाँ, ये एक तीस मार खां समझ लो आप इसको, ये बहुत सारे ना गड़बड़ काम करके आया हुआ है और अब ये बचना चाहता है। तो बचेगा कैसे, कितने दिन भागेगा पुलिस से? तो क्योंकि इसने बहुत सारे क्रिमिनल रिकॉर्ड्स है इस पर और पुलिस उसको बड़ी तेजी से ढूंढ रही है, तो ये बचना चाहता है। और बचने का मौका इसको तब मिलता है जब इसको थोड़ा बहुत इसकी हाइट वाइट का इसके जैसे दिखने वाला एक बंदा मिलता है। तो इसे लगता है कि मैं उसकी जगह ले लेता हूँ, उसकी लाइफ जीने लगता हूँ। तो जैसे उसको ये आइडिया आता है, ये रेकी करता है, उसको पता करने की कोशिश करता है उसके बारे में क्या काम करता है, कहाँ जाता है, कौन इससे मिलने आता है, इसकी फैमिली में कौन है, इसके दोस्त कौन है। तो पूरा इसने रिसर्च बिठा दी उसके ऊपर। और जब रिसर्च बिठाई तब इसने सोचा कि मुझे लगता है कि ये बंदा सही है, क्योंकि ये कम लोगों से बातचीत करता है, ज़्यादा दोस्त वोस्त भी नहीं है, रहता भी अकेला है जंगलों में, एक घर में, तो मेरे लिए ये बंदा ठीक रहेगा। तो अब if i were you इस लेसन में ये जो बंदा है ये घर पे टपक पड़ेगा उस आदमी के जिसका इसको रूप लेना है, जिसको मारने का इरादे से ये आ जाता है और सोचता है कि अब मैं इसकी जगह ले लेता हूँ। तो क्या ये कामयाब होता है? क्या जिसके घर वो इंट्रूडर यानी कि घुसपैठिया बनकर घुस जाता है, क्या वो इंसान फंस जाएगा इसके झांसे में, ये बच जाएगा? ये हमें जानना होगा। ओके, सो शुरू करें। if i were you की बात करते हैं सबसे पहले। तो बेटा जैसे कि मैंने कहा, एक घुसपैठिया है, इंट्रूडर है जो क्रिमिनल रिकॉर्ड्स रखता है और जो घुस गया है किसी के घर। तो इस लेसन के मेन कैरेक्टर की हम बात करें तो वो होगा इंट्रूडर, इंट्रूडर, ठीक है, मेन कैरेक्टर इंट्रूडर जो किसी के घर घुसने वाला है, और इसके साथ जिसके घर वो जाता है उसका नाम है जेरार्ड, ठीक है, जेरार्ड। ये दो मेन कैरेक्टर्स है इस कहानी में। इंट्रूडर घुसपैठिया जो घर में घुस रहा है और जेरार्ड वो है जो कि बहुत बढ़िया तरीके से इस सबसे कैसे अपने आप को बचाता है हम जानने वाले हैं। तो इस कहानी में अगर आपको पूछा जाए किस बारे में है, this is story of an intruder. Intruder का मतलब मैंने बताया आपको घुसपैठिया जो कुछ गलत इरादे से किसी के घर घुस गया है, घुसपैठिया, ठीक है। Yes, he enter the house of a playwright. ये जिसके घर गया है जिसका नाम है जेरार्ड, ये ना नाटकों में, प्लेस में काम करता है, बट ये बात पता नहीं है इस इंट्रूडर को। इसे लगता है ये फोन पे बात करता रहता है, किसी से मिलता रहता है बस। He, however, did not know the owner of the cottage was a playwright. जिसके घर ये घुस रहा है जेरार्ड के, उसे नहीं पता था कि ये प्लेराइट है, नाटक में काम करता है। He only knew him as Gerard. उसे पता था कि इसका नाम जेरार्ड है। He had heard about him a few things. कुछ बातें पता थी इसके बारे में। He knew that Gerard was something of a mystery man. इसे ये पता था कि एक मिस्ट्री मैन है, ज्यादा लोगों से घुलता मिलता नहीं है ये, right? So he lived in the wilds of Essex. तो जंगलों में, एसेक्स के जंगलों में घर में रहता था, कॉटेज में। Gerard gave his orders on phone and never met the tradesman. तो जब भी इसने नोटिस किया फोन पे बात करता है, ऑर्डर्स देता है और किसी से मिलता नहीं है, फोन पे बात करता है, ऑर्डर्स देता रहता है। तो इतना आइडिया था इंट्रूडर को जेरार्ड के बारे में। तो अब इस आइडिया के साथ जब वो इसके घर घुस जाता है, the intruder enter Gerard house. Intruder जैसे कि मैंने कहा कि क्रिमिनल है, क्रिमिनल रिकॉर्ड है इसका, तो अब होगा क्या? He had also killed a policeman. अब आप बोलोगे मैम ऐसा क्या कर दिया है इसने जो ये ऐसे भागता फिर रहा है, चोरियाँ की है, पुलिस वाले को मार भी दिया है। So he was now being chased by police. तो ये चोरी करके आया है, सोने की ज्वेलरी चुरा चुका है और अब ये पुलिस को भी मार के आ चुका है, तो अब इसको बचना पड़ेगा किसी भी हाल में, राइट? सो पुलिस इसके पीछे पड़ी हुई है। He thought that he resembled Gerard in body. उसे लगा बॉडी की हाइट वाइट के हिसाब से, कद काठी के हिसाब से वो जेरार्ड से मैच कर रहा है। So he decided to kill Gerard and then live himself as Gerard. वो जेरार्ड की लाइफ जीना चाह रहा था यहाँ पर इस कॉटेज में अपनी लाइफ बढ़िया तरीके से। So he broke into the cottage of Gerard one day. So इरादा क्या है इसका, जेरार्ड को मार देना और उसकी जगह ले लेना।
और इस इरादे के साथ ये घुस गया है घर में। अब जेरार्ड क्या कर रहा था, वो अपना काम कर रहा था, तैयारी कर रहा था, उसे कहीं बाहर जाना था। He was then preparing to leave his house, वो घर से बाहर जाने की कहीं तैयारी कर रहा था। He was going to attend a rehearsal of his drama. तो एक्चुअल में जेरार्ड कहाँ जा रहा था, अपने ड्रामा की रिहर्सल के लिए जा रहा था। He had prepared a bag, एक बैग तैयार कर रखा था उसमें, इन विच उसमें सारे प्रॉप्स थे रिहर्सल के लिए जो भी चाहिए होता है ना नाटक में, कपड़े वपड़े प्रॉप्स जो चाहिए होते हैं वो सारे उस बैग में थे, और ये तैयारी कर रहा था जाने की। और तभी घुस जाता है इंट्रूडर। जब इंट्रूडर जेरार्ड को धमकाने लगता है तो जेरार्ड क्या करता है, देखिए, the intruder threatened Gerard with his revolver. He asked him to answer his questions. ये ना फोन पे बात कर रहा होता है, ठीक है, फोन पे बात कर रहा होता है ऐसे, और पीछे से वो बंदूक लेके आ जाता है। मैं आ रहा हूँ बस थोड़ी देर में, ऐसे बोलता है वो फोन में, और पीछे से ये बंदूक लिए खड़ा है और कहता है कि चुपचाप वहीं खड़े रहो और मेरे सवालों के जवाब दो। बंदूक देके जेरार्ड भी डर जाता है। Then he told him that he intended to kill him and then live in his house as Gerard. तो उसने साफ साफ बता दिया, मैं अब तुझे मारने वाला हूँ और मैं तेरी जगह लेने वाला हूँ, तो जिस बात को पूछा जाए, जिस सवाल पूछा जाए उसी का जवाब दो और बीच में कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। ही रिजेम्बल्ड जेरार्ड है ना, इसीलिए, और ये भी जानता था क्योंकि कोई तेरे को देखने भी नहीं आता, मिलने भी नहीं आता, तू भी कहीं कम ही जाता है, तो मुझे तेरी जगह लेनी है, मैंने सोच लिया अब मैं तेरे को मारने वाला हूँ। The intruder thought he could live as Gerard rest of his life. आराम से इसका नाम लेके इसकी जिंदगी में जीऊंगा, मुझे कोई नहीं पकड़ पाएगा, इस खुशी में वो रह रहा है। He learned to imitate Gerard's voice. तो उसने जेरार्ड की आवाज निकालने की, नकल करने की भी सीख लिया है। तो पूरा इरादा इसका सीरियस है कि ये किसी तरह इसकी जगह लेगा। तो जेरार्ड कॉशंस द इंट्रूडर। अब जैसे ही वो फोन पे बात कर रहा था, उसको रोका, उसको धमकी दी, उसको बोलने लगा कि मैं तेरी जगह लेने वाला हूँ, ये धमकी सुन के जेरार्ड घबरा जाएगा, मुझे माफ कर दो, मुझे मत मारो, ऐसे करने लगेगा। नहीं, बल्कि जेरार्ड ने क्या कमाल कर दिखाया, देखो, जेरार्ड कॉशंस द इंट्रूडर। वो कहता है अच्छा ये इरादा है तुम्हारा, बट एक प्रॉब्लम है। The intruder was about to shoot Gerard. जैसे उसको मारने वाला होता है ना, बंदूक चलाने वाला होता है, जेरार्ड अपना बढ़िया सा दिमाग चलाता है, नाटक उसने कर ही रखे होते हैं, तो बहुत बढ़िया सी वो एक्टिंग करता है और कहता है Gerard warn him to be careful and not to kill him. अगर मुझे मार दोगे तो तुम भी मरोगे। वो बोलता है मैं क्यों मरूंगा तुम्हें मारने के बाद। तो फिर देखिए, he told the intruder that he was also a criminal and a murderer. कहता मैं भी क्राइम करके आया हूँ, मर्डर करके आया हूँ। In case he killed Gerard, he was sure to be hanged. अगर तूने मुझे मार दिया तो तू मेरी जगह ले लेगा, तो पुलिस मेरे पीछे पड़ी है, तुझे पकड़ लेगी, तू तो मरेगा पक्का, फांसी होगी तुझे। They would hang him if not as himself then as Gerard. तू वैसे बच जाए क्या पता, पर जेरार्ड क्या अगर तू रूप ले लेता है, उसकी लाइफ जीने लगता है तो, तो तू पक्का मरेगा। क्या दिमाग लगाया ना इसने। ओके, ये बात सच नहीं है, ये तो एक नाटक कंपनी में काम करता है, नाटक करता है। पर देखो क्या इसने दिमाग लगाया और बोला कि तू मुझे मारेगा तो खुद भी मरेगा। और ये बात सुन के घबरा जाता है जेरार्ड की बात सुनकर इंट्रूडर घबरा जाता है, अरे अब मैं क्या करूं।
Then how the intruder react, जैसे इंट्रूडर ये बात सुनता है, the intruder began to think, तो फिर ये सोचने लगता है अब क्या करे। This was an opportunity for Gerard. अब क्या है, वो सोचने के वक्त में जेरार्ड अपना एक और दाव खेल जाएगा। वो सोच रहा है कि अब मैं क्या करूं, कैसे करूं, उतने में he asked him to hurry and run with him in his car to a safer place. कहता है जल्दी कभी भी पुलिस आ सकती है, मुझे अभी फोन आया था ना, कह रहा है कि वो आने वाले, तो मैं गाड़ी खड़ी है बाहर और मुझे भागना है अब यहाँ से, तो चल तू भी मेरे साथ चल, सेफ प्लेस में चले जाते हैं। तो मैंने अभी फोन पे बोला था कि मैं आ रहा हूँ, गाड़ी बाहर खड़ी है, पुलिस किसी भी वक्त पहुँच सकती है, तो चल हम भाग लेते हैं, सेफ प्लेस पे निकल लेते हैं। तो the police were likely to come there soon, उसने कह दिया पुलिस किसी भी मोमेंट आ सकती है, तो चल ले बस तू। He opened the door which was in fact the door of, उसने दरवाजा खोला और इंट्रूडर जल्दी जल्दी में अपने आप को बचाने के लिए ज्यादा सोचे बिना वो दरवाजे में से घुस जाता है। ओके, और देखने के लिए कि यहाँ क्या है, मतलब अंदर बाहर चला जाता हूँ मैं सेफ प्लेस में जाने के लिए। और जैसे ही दरवाजा खुलता है, just then Gerard gave him a push, Gerard उसको धक्का दे देता है और वो कोई बाहर जाने वाला दरवाजा नहीं बल्कि उसके घर की एक अलमारी, कबर्ड का दरवाजा था, तो पुश कर कर अलमारी में उसे लॉक कर देता है ये। तो Gerard gave him a push, the revolver fell as the intruder stepped into the cupboard. Gerard shut the door in a moment and picked up the revolver. तो उसने जल्दी से उसके हाथ से रिवॉल्वर जो गिर गई थी वो उठा ली और उसको कबर्ड में बंद कर दिया। और कबर्ड में बंद करके वही किया जो करता है कोई भी, पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया। Then he telephoned to call in the police and to arrest the intruder. तो घुसपैठिया जिस इरादे से आया था वो इरादा तो सफल नहीं हुआ, बल्कि वो जेल में जा फंसा। कहाँ जा फंसा बच्चों? जेल में जा फंसा। सो हेंस कैसे इंट्रूडर ने एंट्री मारी थी, किसी और इरादे से घुसपैठिया ने एंट्री मारी थी, और एट the end हुआ क्या, इंट्रूडर जेल में जा बैठा। सिर्फ और सिर्फ जेरार्ड की प्रैक्टिकल थिंकिंग की वजह से, उसके नाटक जो उसको प्ले राइट था, उसको स्किल्स थे, उसके टैलेंटेड था, वो एक्टिंग करता था, तो उसने अपना बढ़िया तरीके से इतना एक्सपीरियंस यूज करते हुए प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज करके वो वहाँ से बच निकला। यस, तो जेरार्ड ने अपनी जान बचा ली और जो गलत है उसको पुलिस में पकड़ा दिया। तो I hope it's clear to all of you. If I were you इस लेसन की मुद्दे की बात आप सब समझ चुके हैं। तो Gerard is a very intelligent playwright, नाटक में काम करता है, और इंट्रूडर ने धमकी देने के बावजूद भी वो डरा नहीं, बल्कि टैक्टफुली उसने अपना दिमाग यूज किया। टैक्टफुल मतलब बढ़िया तरीके से सोच के सही टाइम पे डिसीजन ले लेना। टैक्टफुली उसने ये डिसीजन लिया और इंट्रूडर के इरादों को बिल्कुल खारिज कर दिया। सो क्लियर एवरीबॉडी, झूठी कहानी सुनाई कि वो भी एक क्रिमिनल है और उसे पुलिस पकड़ने आने वाली है।
तो जल्दी हमें भाग जाना चाहिए यहाँ से। तो ये कहानी में फंस गया इंट्रूडर और फिर उसे पकड़ लिया गया। I hope you remember this. तो अब हम आगे बढ़ रहे हैं अगले लेसन की तरफ, which is a house is not a home. क्या है इस लेसन का नाम? A house is not a home. बड़ा इंटरेस्टिंग सा ये लेसन है। एक बच्चा होता है यार, वो अपने घर में आराम से खुशी से रह रहा होता है अपनी मम्मी के साथ में, ठीक है, और अचानक से उसके घर में आग लग जाती है, तो उसका बड़ा ही प्यारा सा घर अब राख बन जाता है और अब वो कितना उदास फील करता है, इसी पर है ये कहानी। तो चलिए बहुत बढ़िया तरीके से हम इस कहानी में जानेंगे। यहाँ पर ऑथर है इस कहानी में, उसकी मदर है और ऑथर का एक बड़ा ही प्यारा सा कैट है। तो ये तीनों साथ में रहते हैं। ऑथर एक स्कूल गोइंग चाइल्ड है, ऑथर एक स्कूल गोइंग चाइल्ड है। कैसे ये बच्चा स्कूल जा रहा है, ओके, इसकी मम्मी के साथ यहाँ पर इस घर में रह रहा था, बिल्ली भी इसके साथ थी, इसका पेट थी बिल्ली। और जब इनके घर आग लग जाती है तो कैसे चीजें बिगड़ जाती है ये अपने को पता चलेगा। So author misses his old school and friends. Author अपने ओल्ड फ्रेंड्स और स्कूल को क्यों मिस करेगा भला? क्योंकि देखिए जरा, the author says that his first year at school was not pleasant. He felt like a freshman. His school was thrice bigger than his old school. His old friends had gone to a different high school, so he felt lonely. He missed his old teachers. He visited them. They advised him to take part in school activities. तो बच्चा करंटली जिस स्कूल में है वो स्कूल में खुश नहीं है, वो अपने पुराने स्कूल को मिस कर रहा होता है, ठीक है, उसको वहाँ पर बहुत अच्छा लगता है। तो कभी-कभी वहाँ पुराने स्कूल के टीचर्स से भी मिलने जाता है वो, तो टीचर्स कहते हैं बेटा मन लगाओ, दोस्त बनाओ, एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करो, you will have fun, जाओ ऐसे, ठीक है। पर ये बच्चा ना अपने दोस्तों को, अपने टीचर्स को, अपने उस माहौल को मिस करता है, तो उसको बिल्कुल फ्रेश नया नया ऐसा लगता है स्कूल में, है ना। पिछले वाले स्कूल से ये स्कूल ज़्यादा बड़ा है, ट्वाइस बिगर, पर फिर भी उसको याद वही स्कूल आ रहा है, है ना। ही फेल्ट लोनली, तो इसको बड़ा लोनली सा महसूस होता है इस नए स्कूल में, कोई ज़्यादा दोस्त वोस्त भी नहीं बनवा पाता ये। अब ऐसी सिचुएशन में देखो इसके साथ अब होगा क्या। हाउस ऑन फायर, एक दिन संडे आफ्टरनून को उसके घर में आग लग जाती है। जैसे कि मैंने कहा, ऑथर अपने घर पे बैठा था, उसकी मम्मी भी कोई काम कर रही थी, he was doing his homework, बहुत ठंड थी, it was cold, fire went on in the fireplace. जो फायर प्लेस होता है जहाँ पर आग लगाते हैं, ठंड में बाहर देशों में आपने देखा होगा, ठंड में ना घरों में आग लगा रखी होती है, ठीक है। और वो ना उस फायर प्लेस में आग लगी हुई थी और उस डायरेक्ट ऊपर चिमनी से बाहर निकलते हुए, ठीक है, वहाँ पर उसकी बिल्ली के साथ वो बैठकर अपना काम कर रहा है, लड़का होमवर्क कर रहा है। क्या होता है, his mother stoke the fire, उसकी माँ ने क्या थोड़ी आग बढ़ाने की, भाई ठंड बढ़ रही है तो आग मैं बढ़ा देती हूँ। But suddenly he notice smoke from the ceiling, अचानक से उसने देखा कि आग बढ़ गई।
सीलिंग पर जा देखी। ओके it smoke, धुआँ निकलने लगा सीलिंग में से। It increase, they came in the front yard. तो वो ना धुआँ ऐसे निकलने लग गया एक जगह से, तो उन्होंने बाहर आके देखा तो बहुत ज़्यादा आग पकड़ गई थी। कभी कभी क्या होता है ना, कुछ लापरवाही की वजह से एक चीज़ से दूसरी चीज़ में आग लगने में देर ही नहीं लगती, और घरों में ऑलरेडी आग है, फायर प्लेस है, तो उसकी वजह से वो नुकसान हो गया, एक्सीडेंटली हो गया। So but the fire had surrounded the place, तो उन्हें लगा हम कुछ कर पाएँगे, बचा पाएँगे, बट देखा तो बहुत ज़्यादा आग लग गई थी। Surrounded the place, the fire has surrounded the place, it was spreading. बहुत तेज़ी से आग को फैलने में बड़ी देर क्या लगती है, बहुत जल्दी फैल जाती है आग, और वही हुआ, आग बहुत तेज़ी से फैल गई और ये घबरा गए, डर गए। His mother ran back into the house. अब इसकी मम्मी क्या करे, ये लोग जैसे आग उनको घर में दिखी तो ये लोग बाहर आए और देखने लगे, अरे आग तो पूरी तरह फैल रही है, अब क्या करे। उसकी मम्मी भागते भागते घर में अंदर गई और पता है क्या किया, His mother ran back into the house. The author ran to the neighbors to call the fire department. तो बच्चे को बोला तुम ज-, जाओ हेल्प मांग के आओ। तो माँ घर में चली गई और बच्चे को भेज दिया फायर डिपार्टमेंट में, मतलब नेबर्स को बताने के लिए कोई मदद के लिए आएगा। तो बच्चा भागा पड़ोसियों के पास मदद के लिए और मम्मी चली गई अंदर। और मम्मी क्या करने लगी, जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, पैसे वगैरह जो भी चीज़ें थी वो उठाने लग गई। The author's mother then ran out of the house with important documents. Important documents लाने के बाद वो फिर दोबारा घर में गई। She ran back into the house again, और ये गलत था। She wanted to get the pictures and letters of her husband. वो अपने हस्बैंड का सामान लेके आना चाहती थी, उसके पिक्चर्स, उसके लेटर्स। ओके, तो वो चली गई अंदर, तो बच्चा उसके पीछे पीछे जाने लगा, मम्मी मम्मी ऐसे करते हुए। और जो फायर डिपार्टमेंट के लोग थे उन्होंने बच्चे को रोका और बोला तू यहाँ बैठ जा। See, he ran after her, बच्चा उसके पीछे भागा, but the fireman caught him. Fireman ने उसको पकड़ा। The author told him that his mother was inside. The fireman seated him wrapped in a blanket in the car. तो फायरमैन ने बच्चे को उठाया, उसको ब्लैंकेट में कवर किया और गाड़ी में बिठा दिया। बोला तेरी मम्मी अंदर है, हम लेके आते हैं, तू चिंता मत कर। फायरमैन ऑब्वियसली उनका काम ही होता है आग से लोगों को बचाना, तो जो उनका फायरमैन था, एक बंदा गया और उसकी मदर को ले आया। Soon another fireman brought the author's mother. तो उसकी मम्मी को बाहर ले आया और उसको ऑक्सीजन मास्क पहनाया। ज्यादा कुछ हुआ नहीं था, बस थोड़ा सा ना स्मोक ले लिया था उसने। He put her in the truck with an oxygen mask over her mouth. She was otherwise all right. She had only inhaled a little more smoke. जैसे कि मैंने कहा, थोड़ा ज्यादा स्मोक उसने ले लिया था। तो सौ बात की एक बात यह है, घर पूरा जल गया है, फायरमैन आए, बच्चे को और उसकी माँ को सेफली बाहर ले आए। अब देखते हैं आगे क्या होगा। नाउ वक्त बीतता चला गया, पूरा घर राख हो गया। After five hours the fire was finally put down. पांच घंटे लग गए फायर को पूरी तरीके से बुझाने के लिए। The fire was finally put out after five hours. कितने घंटे बाद? पांच घंटे बाद। याद रखना ये बात। Now the house was completely burn down. It struck the author that he had not seen his cat. अचानक से उसके दिमाग में लगा, अरे उसने बिल्ली को, कैट को तो देखा ही नहीं, उसकी बिल्ली कहाँ गई? तो ढूँढने लगा, अब इस राख में कहाँ मिलेगी बिल्ली?
He started weeping अब उसको बिल्ली ना मिलने पर बहुत ज़्यादा वो रोने लगा रोने लगा रोने लगा। वीपिंग मतलब क्राइंग होता है बेटा, दुख जताना। He cried also lots and lots बहुत रोया बच्चा। The fireman did not allow him to go inside the house तो उसने अलाउ ही नहीं किया कि अब कोई अंदर नहीं जा सकता। They went to the author's grandparents for that night तो अब करे क्या, रात हो गई है तो ये माँ बेटा दोनों चले गए मतलब बच्चे के नानी के नानी के यहाँ ग्रैंड पेरेंट्स के यहाँ, उस दिन रात के लिए वो चले गए। सो क्लियर तो ये लोग दोनों सेफ़ हैं, इनकी प्यारी सी कैट मिसिंग है, अब वो है, नहीं है, कहाँ गई, इस आग में कुछ दिक्कत तो नहीं हो गई उसकी they don't know so the cat went missing अब होगा क्या? ऑथर बहुत सैड हो जाता है। पहले से उसका स्कूल में मन नहीं लग रहा था, अब ये घर भी उसका अपना नहीं रहा। Is very very sad the author gets sad and he wants to die उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। नेक्स्ट डे उसको ऑथर को जब स्कूल जाना होता है ना next day the author went to school और वहाँ पर उसको बड़ा ही उदास सा he was in his old dress पुरानी ड्रेस में था विथ नो शूज़ उसके सारे कपड़े, जूते सब कुछ वही रह गए ना यार। तो स्कूल में बिना मतलब नई ड्रेस नहीं पहनी उसने, ठीक है? शूज़ भी नहीं थे उसके पास। He had no books और होमवर्क किताबें होमवर्क कुछ वो कर रहा था ना होमवर्क वो सब कुछ वहीं रह गया। His backpack was also gone. He felt sad. उसे बड़ा सैड लगा। He felt it would be an outcast all his life. अब लगा सब लोग मुझे ना, कोई मुझसे बात नहीं करेगा, मुझे आउटकास्ट कर देंगे। पहले मेरी हालत खराब है, मेरे पास किताबें नहीं है, मेरे शूज़ नहीं है, कपड़े भी मेरे पास नए नहीं है। तो इसको बहुत ज़्यादा ना लो और ऐसा लग रहा था अब मुझसे कभी कोई बात ही नहीं करेगा। He did not want to grow up. He wanted to die. उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, मुझे बड़ा ही नहीं होना, मुझे मर जाना है, मुझे अच्छा ही नहीं लग रहा। बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। He was very sad and but he walked to school. ऐसे उदास होते होते उसको बिल्कुल कुछ पसंद नहीं आ रहा है बट फिर भी वो आगे बढ़ता चला जा रहा है स्कूल की तरफ़। Now house visited on way to school. जब स्कूल की तरफ़ वो जा रहा था, ओके, तो रास्ते में उसका घर आया। रास्ते में उसका घर। तो ये बिल्कुल डर रहा है सुबह सुबह स्कूल जाने के लिए कि मेरे पास जूते भी नहीं है, मेरा बैग भी नहीं, मेरा होमवर्क भी नहीं है, मैं क्या करूँगा, कैसे करूँगा। तो जाने लग गया, ठीक है, स्कूल की तरफ़। फिर रास्ते में उसका घर आया। घर देख के उसको और सैड लगा और उदास लगा। उसको अपनी बिल्ली की बहुत याद आई। The author walked through his house to school. Everything had been destroyed. सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया, बट उसकी मम्मी ने जो ज़रूरी चीज़ें, फोटो एल्बम्स, डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो बचाए थे, उसके अलावा सब खत्म। His heart ached for his cat. उसका दिल दुखा उसकी प्यारी सी बिल्ली के लिए, उसको बड़ी याद आ रही थी उसकी। His mother took him soon from there. Mummy उसको जल्दी से उसको वहाँ से ले गई। They would have to find a place to live. अब ऑब्वियसली मम्मी वो और उदास हो रहा था, बिल्ली को भी याद कर रहा था, अपने सामान को, अपनी चीज़ों को, अपने घर को ऐसे जला हुआ देख के बहुत सैड हो रहा था। तो उसकी मम्मी ने सोचा कि अब हमें रहने के लिए घर भी लेना पड़ेगा, सारी चीज़ें खरीदनी पड़ेगी। He would have to buy clothes for school also. School के लिए कपड़े, बुक, सब कुछ खरीदना पड़ेगा। तो सब कुछ बहुत काम था करने को।
और यहाँ पर ऑथर क्या कर रहा है? The author keeps thinking of the cat. उसको बार बार अपने कैट की याद आ रही है। सून जल्द ही पूरा जो गिरा हुआ था सब कुछ जलने के बाद जो राख, जो डिब्रीज, जो रबल, यानी कि जो जलने के बाद जो घर का जो हाल होता है, जो भी मतलब वो बड़ी बड़ी पत्थर वत्थर सब, उसको क्लियर कर दिया गया, साफ कर दिया गया। Soon the rubble was being cleared off from the place. सब कुछ डेब्री, सब कुछ जला हुआ माल पूरा हटा दिया गया, क्लीन कर दिया गया। The author would go over there. He kept thinking of his cat. वो बार बार ऑलमोस्ट रोज ही वहां जाता और अपने कैट के बारे में सोचता रहता। He kept thinking how the cat would climb him and fall asleep into his pocket. तो वो याद करता कैसे वो मेरे ऊपर आता, मेरे साथ मेरी गोद में सोता, मेरे पॉकेट में से चीज़ें निकालता, खेलता। तो वो चीज़ें को याद कर रहा है बहुत ज़्यादा। Author's plight known to all. अब जैसे ही ऐसा हुआ, सून जल्द ही सबको पता चल गया कि ऐसे ऐसे इस बच्चे के साथ हुआ है। Soon all came to know about the author's plight. Author का जो दुख थी, जो तकलीफ थी, उसका घर जल गया, उसकी कैट भी नहीं रही, तो सबको पता चल गई ये बात, मिल नहीं रही उसकी कैट उसको। तो everybody was, when they got to know, जब उसकी हस-, अ, मतलब हालत पता चली तो लोग उससे मिलने आए। People collected around him to take him to the gymnasium. तो उसका मन बहलाने के लिए लोग आए, उससे बात करने लगे, आज तेरे को जिम में ले जाते हैं हम। The author was surprised. अचानक से वो लगा, मुझे तो लगा मुझसे कोई बात नहीं करेगा, पर इतने लोग मुझसे बात करने आए हैं, मुझे सिंपैथी दिखा रहे हैं, मुझसे बात कर रहे हैं, मुझे घुमाने ले जाना चाह रहे हैं। Soon he knew it. Soon उसको जल्दी पता चल गया कि the table inside had a collection of school things. These were notebooks, clothes, jeans, tops, sweatsuits. The author grew emotional. तो ना उसको बहुत सारा सामान ला कर दिया, उसको जो स्कूल के लिए जो भी चीज़ें चाहिए थी। तो ऑथर को इतना सब कुछ देख के काफ़ी अच्छा लगा। He felt great relief as people came to meet him. तो इसको स्कूल में जो भी इसको सामान चाहिए था वो सब इसको मिल गया, लोग इससे मिलने आ रहे हैं, तो धीरे धीरे अब उसको ठीक लगना महसूस हो रहा है। He is feeling better as people are coming to meet him. There were those who had not visited him earlier. वो लोग इससे मिलने आ रहे हैं जो आज तक कभी उससे नहीं मिले, जो आज तक कभी उससे मिलने नहीं आए। He made many friends that day. उस दिन उसको बहुत सारे दोस्त मिल गए, उस दिन उसको बहुत सारे दोस्त मिल गए। मतलब लोग आ रहे हैं, बातें कर रहे हैं, उसकी हेल्प करने की कोशिश कर रहे हैं। So soon he became friends. So life started becoming good again धीरे धीरे। कैसे? A month later the author was at his house. एक महीने बाद उसका अपना घर बन गया। Okay, it was being rebuilt. Okay, rebuilt हो रहा था। His friend from school visited him. उसके दोस्त आते थे स्कूल वाले उससे मिलने के लिए। The fire was responsible to open up all the wonderful people around him. तो ये सारे दोस्त उसके कैसे बने? इस फायर एक्सीडेंट की वजह से ही तो बने। ओके, बहुत बुरा हुआ, राइट, बट फिर भी इसी वजह से तो दोस्त बने, है ना। So he realize that his life was getting the same again. धीरे धीरे उसकी लाइफ वापस घर आ रहा है, वापस घर उसका बन रहा है, उसको दोस्त मिल रहे हैं। और बस अब किसकी कमी थी? कमी थी तो उसके प्यारे से कैट की, जो कि पूरी होने वाली है। Because cat was given to the author by woman. एक औरत आई ढूंढते हुए और पूछने लगी ये तुम्हारी कैट है क्या? जी हाँ। कैसे? Soon a woman came to him. She had a cat with her. She asked the author if the cat was his. एक कैट लेकर बोली कैट तुम्हारी। जैसे उसने कैट को देखा, कैट उसके ऊपर, कैट को उसने हग कर लिया। Okay, the author got the cat from her at once. अचानक से उसने हाँ हाँ ये मेरी कैट है, ऐसे उसने ले लिया। The cat purred happily. Cat बहुत खुशी से उसके पास आ गई। वो जो मतलब खुशी से एक, एक रिएक्शन देते हुए वो आ जाता है। The author's friends were hugging him. Authors के दोस्त जो है ना, ऑथर के जो दोस्त है वो सब भी बहुत खुश हुए, अरे यार तेरे कैट भी तुझे मिल गई। As for the cat it had ran away from the fire. तो कैट की बात करें तो वो जब आग लगी थी वो वहाँ से भाग गया था, तो भाग गई कैट है ना, तो किसी औरत को मिल गई होगी। That woman got it. She telephone as the author's telephone number was written on his collar. तो उसके टेलीफोन नंबर लिखा था कैट के कॉलर पे, तो उसने नंबर पता करके घर का एड्रेस लेकर वो आई। So sweet feelings come again. तो अब क्या हुआ है बच्चों, स्वीट फीलिंग्स आ गई हैं। The author sat with his friend, the cat curled up in his lap. अपने घर में अपने दोस्तों के साथ अपनी कैट के साथ बैठा ही। The feeling is absolutely good. The feelings of loss and sad event had vanished. जो भी बुरा हुआ इसके साथ वो सारी फीलिंग्स, सैड फीलिंग्स, बुरा इवेंट सब वैनिश, वैनिश मतलब गायब हो गया है। क्या हो गया? बिल्कुल गायब हो गया है। He felt gratitude for his life and his new friends. उसे बड़ी खुशी हुई, अच्छा लग रहा है कि मेरे दोस्त हैं, मेरा घर है, मेरी कैट वापस आ गई है, मेरी नई लाइफ आ गई है वापस, अच्छी वाली वो भी। He also felt it for the kindness of a stranger and the purr of his cat. तो उसे अच्छा लगा कि एक स्ट्रेंजर आके मुझे मेरा कैट दे गई, उस बात की भी उसे खुशी हुई। सो फाइनली दुख, तकलीफ, परेशानी कितनी ही क्यों ना आए, बुरा वक्त की एक अच्छी बात होती है कि वो खत्म जरूर होता है। याद रखना बेटा जी, बुरे वक्त की एक अच्छी बात होती है कि वो खत्म जरूर होता है। तो अगर आपका बुरा वक्त चल रहा है तो हिम्मत रखिए, just hang in there, be there, हार मत मानिए, क्योंकि जल्द ही ये बुरा वक्त खत्म हो जाएगा और आपके सपनों का वक्त जो आप चाहते हो, आपका अच्छा वक्त जरूर आएगा। और अगर आपका अच्छा वक्त चल रहा है तो congratulations, but don't be over confident. अच्छे वक्त की एक बुरी बात होती है कि वो भी खत्म हो जाता है। तो आप में दम होना चाहिए अच्छे वक्त और बुरे वक्त दोनों को संभाल लेने का। Don't get over confident in good times and don't get very very sad in bad times, because these times end. So remember this thing. अब मिलेंगे हम अगले लेक्चर में। आई होप आपको दोनों ही लेसन्स आपको समझ आ गए हैं। If I were you and the house is not a home, कितने बढ़िया तरीके से इन दोनों लेसन्स में एक इमोशन है, एक शानपत्ती है, तेज दिमाग है, तो एक बच्चे की उदासी है जो खुशी में बदल जाती है। तो ये इमोशंस याद रखिएगा। अब मिलेंगे हम अगली क्लास में ग्रामर के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Take care everybody, bye bye, see you soon.